नवश्कार साथियों स्वागत है आप सभी का वाइफ है स्टेडी पर मैं हूँ अंकेत अवस्ती आप लोग देख रहे हैं मेरे साथ में करंट इशू एट फाइफ थर्टी मेरे प्यारे साथियों रोजाना की तरहा मंडे टू फ्राइडे मैं आपके साथ में शाम साड़े पांच बजे दिन बर में घटी हुई किसी घटना से जिससे हमारा जीवन हमारी पढ़ाई हमारा पूरा समय प्रभावित हो सकता है उन चीजों को लेकर के शाम साड़े पांच बजे आने का आपके सामने प्रयास करता हूँ आज इसी क्रम में आप लोगों के साथ में जिस सूचना को लेकर मैं उपस्तित हुआ हूँ उससे संभवत है हमारा जीवन और हमारी पढ़ाई अवश्य प्रभावित होती है साथियों आज प्रधान मंतरी और मुख्य मंतरिय के मध्य की तीसरी चौथी कॉंफरेंस जो वीडियो कॉंफरेंस थी वो खतम हुई इस बात को लेकर के खतम हुई कि क्या लोगडाउन को आगे बढ़ाया जाए अर्थाद जो लोगडाउन दूसरी बार लागो किया था जो तीन मई तक खतम होने वाला था क्या इसे आगे राजियों के मुख्यमंत्रियों से बात करके इस बात का अंदाजा लगाने का प्रयास किया कि हर राज्य अपनी इस्थती से निपटने के लिए कितना मुस्तैद है कितना तयार है चूखी हमारा जीवन हमारी पढ़ाई इस सारे लोगडाउन से प्रभावित होती है पुरी सोचना में ये है कि कल सुभे 10 बजे अनकेडमी पर होने वाली special classes में इंडियर economy शुरू होने जा रही है। यदि आप banking की तयारी करते हैं तो आपके लिए यह session बेहद लाब प्रद होने वाला है। इसके अतिरिक्त railway, SSC, UPSC आप जिस भी exam की तयारी करते हैं उसके लिए आपको यह session बेहद लाब प्रद होने वाला है। इसे प्राप्त करने के लिए आप अनकेडमी के SSC section में जाकर के special class section में जाकर बिना किसी fees दिये इस session को देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त, यदि आप चाहते हैं कि आपकी geography बहुत अच्छी हो जाए, अगर आप चाहते हैं कि आपकी geography में mapping वाला जो part है वो आपका एकदम strong हो जाए, तो मेरे द्वारा SSC section में paid classes में, यानि की plus classes में आप लोगों के लिए mapping के through SSC में word geography चल रही है। अगर आप mapping दुरुस्त करना चाहते हैं, इंडिया का map और world का map अपने tips पर करना चाहते हैं, तो मेरा referral code है अंकित 10 जिसका use करके आप मेरी classes access कर सकते हैं। इतना ही नहीं, geography के अलावा, quality, economy, history, ये भी मैं सबी चीज़ें detail में पढ़ाऊंगा for any SSC exam, फिर चाहे CGL हो, CHSL हो, JE हो, STENO हो, Phase 8 हो, MTS हो, किसी भी exam के लिए आप पढ़ें, मेरे द्वारा ये सारा सभी sufficient content आप लोगों को provide कराया जा रहा है। लेकिन ध्यान रहे, ये session उन्हीं लोगों के लिए है, जो अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं। वो लोग जो पहले से तैयारी कर चुके हैं, वो फिर भी इस session को छोड़ सकते हैं। क्योंकि ये session zero से hero बनाने वाला है, यानि basic से लेके एकदम upper element तक ले जाने वाला session है। इसमें अगर आप चाहते हैं कि आपको previous वीडियो भी मिले तो वो भी उपलब्ध हो जाएंगे। सारा content जो है वो आपके लिए multiple time डाउनलोड करने लायक इस्तिति में होगा और दौनों ही भाषाओं में आपके लिए content उपस्तित होगा। इसके अतिरिक्त इसी referral code से आपको maths की, reasoning की और English की classes भी मिल जाएंगी। आईए देखते हैं क्या रही है खबर उससे पहले आपके सामने कुछ जरूरी facts मेरे प्यारे साथियों जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आज कल कोरोना के बारे में जितने भी facts हैं वो सारे facts आज कल भारत सरकार द्वारा जारी किये जाते हैं इन ही facts के क्रम में आपके सामने जो आज बाते लिखी हुई हैं यहाँ पर आप ध्यान से देखने की आवशकता है कि मैंने जो आपके सामने डेटा शेयर किया है यह डेटा 27 अप्रेल का डेटा है और आज कल भारत सरकार के द्वारा ही COVID-19 के डेटा प्रकाशित किये जाते ह आप भी चाहें तो इसे जाकर के ढूंड सकते हैं Ministry of Health and Family Welfare ये government की website है और आज कल कोरोना से जुड़े हुए सभी मामलों में update इसी website के माध्यम से आप तक प्रशारित किये जाते हैं मेरे प्यारे साथियों आज lockdown का 34th day है और इस समय पर कितने लोग सही हुए कितने विमार ह इन सभी चीजों के बारे में यहां पर सारी चीजें आपके सामने दिखाई जाती हैं साथियों ये भारत सरकार की website है और ये रोजाना update होती है सुबह के update के अनुसार भारत में इस समय 20,835 active cases है ये according to Ministry of Health and Family Welfare है भारत सरकार की है आप इसे website को नित्य देख सकते हैं आपक देखें ध्यान से और यहां से आपको पता चलता है कि लगभग यहां से 30% लोग सही हो करके जा भी चुके हैं यानि कि discharge हो चुके हैं सही हो चुके हैं मेरे प्यारे साथियों इसके अतिरिक्त लेकिन जो चौकाने वाला तथ्य है वो ये है कि यहां पर एक प्रतीशत मतलब की मर गया है मेरे प्यारे साथियों ये डेटा हमें चेतावनी देता है और वो चेतावनी किस बात की है हमें चेतावनी इस बात की देता है कि हमें सुरक्षित रहना है तो हमें अपने आप से ही कुछ नियम कायदे कानून बनाने होंगे इन कायदे कानूनों के लिए हमें क् follow करना होगा, ये समझाना मेरा रोजाना का काम हो रखा है मैं आप लोगों को हर दिन बताता हूँ class में भी ये inform करता हूँ मैं सुभह वाली class में भी आपको बताता हूँ कि कृपया करके social distancing follow करें social distancing में ध्यान रहें कि आपके मुँसे निकला हुआ कोई भी saliva का part किसी अन्य व्यक्ति तक प्रसारित ना हो और अन्य व्यक्ति से आप तक प्रसारित ना हो ये सारी चीजें जो आप लोगों तक पहुँच रही है मेरे प्यारे सातियों इसे आप इस क्रम में भी समझ करके देख सकते हैं कि हाल ही में जो मोदी जी के साथ बैठा कोई है इसमें जो बात निकल करके आई उसमें प्रधान मंत्री और मुख्यमंत्रियों के मध्य में वारता का निशकर्श ये है कि कहा गया है कि हमें अपनी अर्थ व्यवस्था को भी सुचारू रूप से बढ़ावा देते हुए लॉकडाउन को आगे बढ़ाना है अर्थात इस मीटिंग के अंदर ये हिंट दिया गया है कि हम economic activities को आगे बढ़ाएंगे ऐसा इस मीटिंग के अंदर निसकर्श निकाला गया है अर्थात जिन छेत्रों में प्राप्त ना हुई हो ऐसे सभी छेत्र आपके ग्रीन जॉन एरिया कहलाते है इन ग्रीन जॉन एरियाज में अगर 14 दिन से कोई सुचना प्राप्त नहीं हुई है तो धीरे धीरे यहां से कर्फ्यू हटा लिया जाता है यहां से lockdown हटा लिया जाएगा ऐसा एक हिंट प्राप्त हो रहा है तीन मई के बाद से लिकिन यहां पर प्रधान मंतरी मोदी जी ने लगभग नौ मुख्य मंतरियों से कॉन्फरेंस के थुरू बात की जिन में से चार मुख्य मंतरियों ने यही कहा कि वो चाहते हैं कि लौकडाउन तीन मई के बाद भी बढ़ है इन में से एक राज वो भी है जिसको आप सुनके आएं हैं इवन दो राज कहूं तो बैतर होगा जिन होने अपने यहां पर कॉरोना मुक्त होने का परचम लहरा दिया है याद करिए मैंने कुछ के दिन पहले आपको करंट की क्लास में पढ़ाया है कि गोवा हाल ही में कोरोना मुक्त राज बना है गोवा जो की हाल ही में कोरोना मुक्त राज बना है अर्थात वहाँ पर 14 दिनों से कोई भी मरीज नहीं मिला है ऐसी इस्थिती में गोगा के मुख्यमंत्री के द्वारा भी ये कहा गया कि वैं चाहते हैं कि तीन मई के बाद भी लॉक्डाउन बढ़ाया जाए अब यहाँ पर यह समझना बहुत जरूरी है कि जिन राज्यों में लॉक्डाउन की परिस्थितियां लगाने जैसी इस्थिती नहीं है अर्थात जहां कोरोना पेशेंट नहीं है फिर भी वो अपने यहाँ पर लॉक्डाउन क्यूं चाहते हैं इसी प्रकार से मेगाले, मिजोरम और उत्राकंडे भी कहा कि वो लॉक्डाउन बढ़ाना चाहते हैं आप से बड़ा सवाल यह बनता है कि आफ्टर ओल यह राज यह क्यों कह रहे हैं कि हमारे पास कोरोना पेशेंट तो नहीं है लेकिन हम फिर भी चाहते हैं कि लॉक्डाउन बढ़ाएं ऐसी इस्तती में यह संभव है कि गोवा में कहीं बाहर से चलके मरीज आ जाए जिसकी परिस्तितियों पर नियंतरण मुश्किल हो जाए ऐसी इस्तती में एक रिपोर्ट ये भी प्रकाशित की गई है सिंगापुर यूनिवरसिटी के माध्यम से जिसमें कहा गया है कि लगभग 21 मई तक भारत के अंदर 97% कोरोना के केसिस को क्योर कर लिया जाएगा ऐसी इस्तती में अगर हम इन बातों को ध्यान से सुने और समझे तो हमें ये समझ में आता है कि कोरोना के मरीज जो की सेल्फ इम्यूनिटी से सही होते जा रहे हैं अगर भारत इस इम्यूनिटी को मैंटेन करते हुए अपने लॉकडाउन को प्रभावी तरीके से रखता हुआ आगे बढ़ता है तो हम कोरोना पर काबू पाने की इस्तती में हो जाएंगे अब बड़ा सवाल बनता है तो इसका मतलब यह हुआ कि सर जब ये राज दिमांड कर रहे हैं कि चार राज्यों ने कहा है कि बढ़े तो वहाँ तो बहुत सारे राज उपस्थित रहे होंगे फिर बाकी राज्यों का क्या स्टेंड है मेरे प्यारे सातियों समय अभाव के चलते वीडियो कांफरेंसिंग में केबल नौही मुख्यमंत्रियों को बोलने का मौका दिया गया उनमेंसे चार ने तो स्वते ही डिमांड किया कि वो चाहते हैं कि यहां पर उनका कोरोना का मतलब लॉगडाउन बड़े और उने कहा कि वो केंदर के निर्देशों का पालन करेंगे ऐसी स्थती में केंदर सरकार के पास जो मैसेज पहुँचता है मतलब संयुक्त रूप से जो मैसेज पहुँचता है उसमें यही निकल के आता है कि राज्य चाहते हैं कि वो केंद्र के दिशा निर्देश में कार्य करें नमबर एक, अच्छा कई बार आपके दिमाग में ये सवाल आएगा कि कई बार राज्यों के माध्यम से ये जो सूचना प्रसारित होती है कि केंदर के अनुदेश पर कार्य करेंगे यह क्या है मेरे प्यारे साथियों राजनीती की भाषा में पॉलिटिकल साइंस की भाषा में इसे सहकारी संगबाद कहते हैं कॉपरिटिव फेडरलिज्म कहते हैं यानि ऐसा संग जिसमें सभी राज आपस में मिलकर के अपने हित के बारे में निरने लेते हैं यदि ये राज अपने यहाँ पर कहते हैं कि हमें lockdown नहीं चलाना है हमें lockdown बढ़ाना है तो lockdown बढ़ाने के उन्होंने अपने काईदे गिना है लेकिन इसी बीच में एक और जो message निकल के आया जो कि मोदी जी के द्वारा अपने मुख्यमंतरियों से कहा गया वो ये message था कि आप लोग अपने यहाँ पर green john areas में economic activities शुरू कर सकते हैं कहने का अर्थ यह है कि इससे ये निशकर्ष भी निकलता है कि आप अपने राजियों में जहाँ जहाँ पर 14 दिन से कोरोना पेशेंट नहीं मिले हैं वहाँ पर economic गतिविदियां प्रारंब होती देख सकते हैं लेकिन जहां तक रहा सवाल इस बात का कि inter-state जो transportation है वो शुरू होगा या नहीं उसके आसार आज की meeting में बहुत कम नजार आते हैं हम लोग भी इस चीज के लिए मानसे को रूप से बिलकुल दुरुस रहे कि यह सारा प्रयास जो किया जा रहा है वो हम सभी देशवासियों के हित में किया जा रहा है क्योंकि साथियों आप लोगों ने आज ऐसी इस्थिती का सामना किया है जहां पर लगभग डेढ महीने के 34 दिन का जो lockdown हमने फेस किया है और अभी करने वाले हैं लगभग डेढ महीने का lockdown इस lockdown के इस्थिती में मेरे प्यारे साथियों हम लोगों ने घर में बंद रहकर के उस बिमारी को घर से बार ही छोड़ दिया क्यों ना हम थोड़ी और ततपरता दिखाएं और सरकार के अनुदेशों का पालन करें संभव है कि हम सब की सुरक्षा में निरने अत्यंत सकारात्मक लिये जाएंगे अगर economic activities भविश्य में open होती भी हैं तो उनमें हमारा ही hit होगा हम किसी और अन्य व्यक्ति के साथ ना मिलें कैसे इसे इंसान के साथ ना मिलें जिसकी medical history जिसकी tourist history हम ना जानते हों तो वो हमारे लिए ज़्यादा स्वास्त कर होगा तो आज की meeting का जो crux है मैंने वो आपके सामने सरल भाषा में रखने का प्रयास किया जिसका निश्करश अगर मैं एक शब्द में कहूं तो वो यही है कि 3 दाउन के 3 मई के बाद में होने वाला lockdown संभव तया lockdown तो नहीं कहलाएगा लेकिन inter-state transportation और inter-district transportation को रोकते हुए economic activities को प्रारंब करने की दिशा में एक कार्य होगा ये भी संभव है कि hot spot छेत्रों में जो वर्तमान में red hot spot छेत्र हैं उन्हें red से orange और orange से green में लाने के लिए सरकार को ही नए दिशा निर्देश जारी करिए कि करे ये आपके लिए important तथ्य है hopefully आप सभी लोग इस पूरी बात से जो की छोटी सी briefing थी मेरे द्वारा इस से आप तक message पहुचाने में मैं सफल रहा हूँगा मेरा नाम है अंकेत अवस्ती आप मेरे को टेलिग्राम पर यहाँ पर follow कर सकते हैं मेरा टेलिग्राम ग्रूप है जिस पर लगबग एक लाख विध्यारती जुड़े हुए हैं आप भी जुड़ करके यहाँ पर इसी प्रकार के notifications मेरे सभी वीडियो के notifications और classes के PDF प्राप्त कर सकते हैं चैनल है टेलिग्राम पर तो वाइफाई लाइव टेस्क सबस्क्राइब करें आपने छोटे भाई बहनों के लिए अगर चाहते हैं कि वो 9th से लेके 12 तक की पढ़ाई को बड़े सजोसु जारू तरीके से करें तो अनकैडमी पर 9th से 12 के CBSC classes जॉइन करें